Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं भारतीय राज्य व्यवस्था के अंतर्गत संविधान की उस उद्देशिका या प्रस्तावना। तो प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है, ये हम जान चुके हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव जो है वह 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया था और इसे 22 जनवरी 1947 को लागू किया गया था। तो ये हम सभी पढ़ चुके हैं जब हमने क्वेश्चन आंसर सीरीज देखी थी। लेकिन आज मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल एक एक शब्द जो है उनका अर्थ बताऊंगी, क्योंकि यहीं से प्रश्न जो है आपके पूछे जाते हैं। सबसे पहले हमें इन, इसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम ध्यान देंगे कि यहाँ पर जो शब्द हैं उनके अर्थ क्या हैं। स्टार्टिंग से पढ़ते हैं, भारत का संविधान या उद्देशिका। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एतत् द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। देखिए, हमने इसको रीडिंग किया, लेकिन फिर भी हमें इनके शब्दों के जो अर्थ हैं वो नहीं पता है। तो एक एक करके हम इनके शब्दों के अर्थ को जानेंगे और ये अवधारणा कहाँ से ली गई है ये भी हम जानेंगे, क्योंकि यहीं से प्रश्न उठते हैं। तो देखिए, सबसे पहले शब्द क्या है, हम भारत के लोग। अब हम भारत के लोग से क्या अभिप्राय है, यानी भारत की जनता। संविधान को शक्ति जो है वो किससे मिलती है, जनता से मिलती है। तो ये हमें याद रखना है, यहाँ से ऑप्शन आपके उठकर आते हैं। भारत के संविधान का निर्माण और अधिनियमन भारत के लोगों ने अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से किया है, ना कि इसे किसी राजा या बाहरी आदमी ने उन्हें दिया है। बिल्कुल जानते हैं कि भारत की जो जनता है, भारत के जो लोग हैं, इन्होंने ही अपने प्रतिनिधि चुनकर जो है वो आगे भेजते हैं। हमारे संविधान में जो भी लिखा गया है उसके अकॉर्डिंग वो कार्य करते हैं। तो इसका अर्थ तो ये होता है। नेक्स्ट जो शब्द है वह है प्रभुत्व संपन्न। अब इसका अर्थ क्या होता है, प्रभुत्व संपन्न का अर्थ लोगों को अपने से जुड़े हुए हर मामले में फैसले करने का सर्वोच्च अधिकार है। कोई भी भारी शक्ति भारत की सरकार को आदेश नहीं दे सकती है, ठीक है। इसीलिए इसका जो स्वरूप है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है, क्योंकि बाहर का कोई भी व्यक्ति आके अब यहाँ पर अपना शासन नहीं जमा सकता और ना ही आदेश दे सकता है। बिल्कुल सर्वोच्च अधिकार है लोगों को। नेक्स्ट जो शब्द आया था वो आया था समाजवादी। देखिए, एक एक शब्द को आपको ध्यान में रखना होगा, आपके एग्जाम में कौन सा शब्द पूछा जाएगा ये एग्जामिनर पर डिपेंड करता है।
समाजवादी जो है वो हमने देखा था क्वेश्चन आंसर सीरीज में, कार्ल मार्क्स की अवधारणा है। ठीक है, समाजवादी जो है वो कार्ल मार्क्स की अवधारणा है, गांधी और नेहरू जी यहाँ से प्रेरित है। समाज में संपदा सामूहिक रूप से पैदा होती है और समाज में उसका बंटवारा समानता के साथ होना चाहिए। सरकार जमीन और उद्योग धंधों की हकदारी से जुड़े कायदे कानून इस तरह बनाए कि सामाजिक आर्थिक असमानताएं कम हो। तो इनकी बात कौन करते हैं? कार्ल मार्क्स की अवधारणा से लिया गया है। समाजवादी गांधी जी, नेहरू जी वो भी यहाँ से प्रेरित हैं। उन्होंने भी बोला है कि उद्देशिका में ऐसे शब्दों का यूज किया जाए जिससे कि समानता जो है वो झलके। ठीक है, कोई भी सरकारी जमीन या उद्योग धंधे हैं वहां पर हकदार कोई ना बने और जो आर्थिक असमानता है वो भी कम हो। नेक्स्ट जो शब्द है वो है पंथ निरपेक्ष। कई बार एग्जाम में पूछा गया, यहाँ तक कि एसएससी का, सेकंड ग्रेड का, फर्स्ट ग्रेड का, यहाँ से प्रश्न जो है हर बार आया है। देखिए इसका अच्छे से अर्थ देख लीजिए, पंथ निरपेक्ष का क्या अर्थ होता है। पंथ निरपेक्ष या निरपेक्ष यानी राज्य का कोई धर्म नहीं होगा। नागरिकों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी स्वतंत्रता है, लेकिन कोई धर्म आधिकारिक नहीं है। सरकार सभी धार्मिक मान्यताओं और अवधारणाओं को समान सम्मान देगी। ठीक है, सरकार जो है वो सभी धर्मों को मान्यता देगी, लेकिन राज्य का खुद, खुद का कोई धर्म नहीं होगा। इसका अर्थ यह है। घुमाकर प्रश्न पूछ लिया जाता है इसलिए कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसका अर्थ आप जानिए, पंथ निरपेक्ष का अर्थ है कि राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, लेकिन वो सभी धर्मों को मान्यता देगा। एक और चीज, यहाँ से जो प्रश्न जो है वो एक और ये बनता है कि यदि ऑप्शन में ये आ जाए क्या कि प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ठीक है, इनको सीक्वेंस में लगाइए, जिसमें पंथ निरपेक्ष को हटाकर धर्म निरपेक्ष शब्द का यूज कर दिया जाए तो आपका ऑप्शन गलत हो जाता है। ठीक है, इस चीज को विशेष ध्यान रखना है कि धर्म निरपेक्ष शब्द का यूज उद्देशिका में नहीं हुआ है। किसका यूज हुआ है? पंथ निरपेक्ष का यूज हुआ है। नेक्स्ट शब्द जो है वह आता है लोकतंत्रात्मक। लोकतंत्रात्मक जो कि अब्राहम लिंकन की जो अवधारणा है, जिसमें हमने देखा था जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा, ये हमने देखा था, ये अवधारणा वहां से ली गई है, लोकतंत्रात्मक। देखिए जो हमने क्वेश्चन आंसर सीरीज में जो जो चीजें पढ़ी हैं, यदि उनको एक जगह समाहित करके लिखा जाए तो हमने भारत का संविधान का जो उद्देशिका है, प्रस्तावना है, उसे हम पढ़ चुके हैं, लेकिन हमने ध्यान ही नहीं दिया होगा। यहाँ पर ध्यान देने के लिए ही मैंने ये वीडियो जो है वो आपके लिए बनाया है। अब आप लोगों ने क्वेश्चन आंसर सीरीज याद की हैं, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर आपको एक नोट्स के रूप में ये मिल जाता है। लोकतंत्रात्मक का अर्थ है सरकार का ऐसा स्वरूप जिसमें लोगों को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त रहते हैं, लोग अपने शासन का चुनाव करते हैं और उसे जवाबदेह बनाते हैं। यह सरकार कुछ बुनियादी नियमों के अनुरूप चलती है। ठीक है, तो यहाँ पर अब्राहम लिंकन का जो स्टेटमेंट है कि जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए अवधारणा, ये जो है ये यहाँ पर सुटेबल है। ठीक है, इस चीज को आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो शब्द है वो आता है गणराज्य, ठीक है, हमने सबसे पहले बात की हम भारत के लोग, उसके बाद बात की प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी की बात कर ली, पंथ निरपेक्ष की और लोकतंत्रात्मक की बात कर ली। अब गणराज्य जो है उसका क्या अर्थ है? गणराज्य यानी गणतंत्र, और इसका अर्थ है वंशानुक्रम ना होना। राष्ट्राध्यक्ष जो है, यहाँ का जो राष्ट्रपति है वह वंशानुक्रम नहीं है, ठीक है, इसका अर्थ यह है, बल्कि वो निर्वाचित होता है। ये तो सामान्य अर्थ था। उसके अलावा गणराज्य का अर्थ है शासन का प्रमुख लोगों द्वारा चुना हुआ व्यक्ति होगा, ना कि किसी वंश या राज खानदान का होगा। इसका अर्थ यह होता है और मेरे द्वारा यह अर्थ आपको बिल्कुल स्पष्ट है कि गणराज्य या गणतंत्र का अर्थ है कि वंशानुक्रम ना होना, राष्ट्र का जो अध्यक्ष है वो वंशानुगत नहीं होना। और जहां हमने लोकतंत्रात्मक की बात की थी, यहाँ पर है कि शासन का जो अध्यक्ष है यानी जो प्रधानमंत्री है वो जनता का समर्थन उसे प्राप्त होगा, ठीक है। और गणराज्य में राष्ट्र का जो अध्यक्ष होगा, दो शब्द मैंने आपको बोले हैं, ध्यान रखना है। गणराज्य के अंतर्गत राष्ट्र का अध्यक्ष वंशानुगत नहीं होगा, लोकतंत्रात्मक के अध्यक्ष शासन का जो अध्यक्ष है उसे जनता का समर्थन प्राप्त होगा। नेक्स्ट शब्द देखिए, न्याय। न्याय का क्या अर्थ है कि नागरिकों के साथ उनकी जाति, धर्म और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता, ठीक है, न्याय का अर्थ यह होगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर तीन बात, तीन न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना है, सामाजिक की बात, आर्थिक की बात और राजनीतिक की बात, तीनों न्याय की बात की गई है। तो याद रखना है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। नेक्स्ट जो शब्द आता है वो आता है स्वतंत्रता। स्वतंत्रता का क्या अर्थ है कि नागरिक कैसे सोचें, किस तरह अपने विचारों को अभिव्यक्त करें, अपने विचारों पर किस तरह अमल करें, इस पर कोई अनुचित पाबंदी नहीं होगी। तो ऐसी स्वतंत्रता उनको दी गई है। जब हम अनुच्छेद पढ़ेंगे वहां हम देखेंगे कि कौन-कौन सी स्वतंत्रता मौलिक अधिकार के रूप में उनको दी गई है, ठीक है। तो इस चीज पर हमें विशेष ध्यान देना है। नेक्स्ट जो शब्द आता है वो आता है समता। समता यहाँ पर देखिए, भारत की उद्देशिका, जो संविधान की उद्देशिका है वहां पर समानता वर्ड का यूज नहीं हुआ है, समता वर्ड का यूज हुआ है। कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं। पहले से चली आ रही सामाजिक असमानताओं को समाप्त करना होगा। सरकार उन नागरिकों को समान अवसर उपलब्ध कराने की व्यवस्था करे, उन यानी हर नागरिक को समान अवसर उपलब्ध कराने की व्यवस्था करे। तो समता का अर्थ यह लिया जाता है। उसके बाद जो शब्द आ रहा है समता के बाद, वो आ रहा है बंधुता। बंधुता का क्या अर्थ है? देखिए, बंधुता का अर्थ है कि हम सभी ऐसा आचरण करें जैसा कि हम एक परिवार के सदस्य हों। कोई भी नागरिक किसी दूसरे नागरिक को अपने से कमतर यानी कम ना आके, ठीक है। तो बंधुता यानी भाईचारे की भावना जो है वह भी उद्देशिका के अंतर्गत लिखी गई। तो देखिए, संविधान के जो स्रोत हैं, स्रोत की यदि बात करें तो स्रोत में यह आता है कि हम भारत के लोग। यदि संविधान के उद्देशिका की स्वरूप की बात करें तो ये सभी शब्द आएँगे। कौन कौन से? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक और गणराज्य। ये स्वरूप है प्रस्तावना का। और यदि प्रस्तावना का उद्देश्य हम देखते हैं तो उद्देश्य क्या है? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक समता, ठीक है, और बंधुता, ये सभी उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं। चलिए उसके बाद नीचे देखिए, भारतीय संविधान में प्रस्तावना को अमेरिका से लिया गया है, वह प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। तो इसे हम देख चुके हैं कि जो प्रस्तावना है इसे तो अमेरिका से लिया गया है, लेकिन इसकी जो भाषा है उसे ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। यहाँ आप कंफ्यूज ना हो, भारतीय संविधान में प्रस्तावना को अमेरिका से लिया गया है, जबकि प्रस्तावना की भाषा को ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में कौन-कौन से शब्द जोड़े गए हैं? धर्मनिरपेक्ष, अखंडता और समाजवादी को जोड़ा गया है। किसको जोड़ा गया है? धर्मनिरपेक्ष, अखंडता और समाजवादी को जोड़ा गया है। यहाँ पर जो गणराज्य है इसको नहीं जोड़ा गया, ठीक है। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के अंतर्गत गणराज्य जो है इस शब्द को नहीं जोड़ा गया था। यहाँ बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा, बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत तीन शब्द जोड़े गए, धर्मनिरपेक्ष, अखंडता और समाजवादी। तो आज हमने भारत का जो संविधान है उसकी उद्देशिका और प्रस्तावना, उसके एक एक वर्ड को अच्छे से समझ लिया है। यहाँ से प्रश्न आपके आएँगे ही, आपको ये बिल्कुल अच्छे से लर्न कर लेना है, क्योंकि भारत का जो संविधान की उद्देशिका है उसी में पूरा संविधान जो है वो समाहित है। यदि आपने एक एक शब्द को समझ लिया तो आप पॉलिटी जो है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाती है। नेक्स्ट वीडियो जो है वो हम करेंगे संविधान की अनुसूचियों के ऊपर की कौन-कौन सी अनुसूचियां जो हैं उनमें क्या-क्या शब्द जो हैं वो वर्णित हैं, ठीक है। तो एक एक चीज को हम करते जाएँगे जो कि आपके एग्जाम की ओरिएंटेड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। Thank you.